प्रॉपर्टी विबात पर शहपुरा में चली गोलियां चाचा ने अपने ही भतीजे पर की फाइरिंग दो घायल क्या है पूरा मामला देखी ये रिपोर्ट जबलपुर के शहपुरा थाना शेत्र अंदरगत गिराम मगर मुहा में संपत्ति विबात को लेकर चाचा ने अपने ही भतीजे पर बंदुख से फाइरिंग कर दी ये फाइरिंग में अनूप परियार और आशिश परियार नाम के दो युपकों को गंबीर चोटे आई हैं जिने राज के लिए मेडिकल अस्पताल में भरती कराया गया है वहीं पूरे मामले में पुलिच के दोरा मामला दर्ज करते हुए आरोपियों के तलाश शुरू कर दी है जहां मामले में जानकारी देते हुए अडिसनल स्पी सोनाली दुबे ने बतायागी शपरथाना शेत्र के गराम मगर मोहां रागबेन सिंग परियार का अपने ही परिवार से संपत्ती विबाद चल रहा था जहां देर रात रागबेन सिंग परिहार ने अपने दो भतीजे आशीश और अनूप परिहार पर फायरिंग कर दी इसके बाद गंबी रूप से घायल आशीश और अनूप को मेडिकल अस्पताल में भरती कराया गया है वहीं आरोपी रागबेन सिंग परिहार को पुलिस ने गरफतार कर लिया है जहां मामले को लेकर आरोपों से पूस्ताच की जा रही है वहीं पुलिस ने पूरे मामले में दर्ज करते हुए जहां शुरू कर दी है वहीं फायरिंग में घायल अनूप सींग परिहार ने बताये की उसके चाचा रुगवीर सींग परिहार और बड़े पापा की ललके शिबम और राजमडी सींग के दोरा पूरी घटना को अंजाम दिया गया है जिबम और राजमडी ने उसे और उसकी भाई आशीश को पकड़ रखा और चाचा रागवे ने फायरिंग कर दी जहां कई बरसों से दोनों पक्षों में संपत्तिक अविवाद चल रहा है जिसको लेकर पूरी घटना को अंजाम दिया गया है अजिस और उनी की डोनों का तीजे है एक आशीश है और एक और बच्चा उसका नाम अलूप परिया है उनी बुलियां लगी विलेशन करी और भी जो कशे सामने आई गया उसकी साफ से कारवाई की जाई अरुपी वहां पर उसकी रांड़ आप तो कलिया था क्यारिश की इसकी इनिश्टिकिशन के बाद लिया है अजिए च्या गटना हुए ती आप से साफ और किसने आपके इंपर फाइरिंग की थी मेरे को मेरे चाचा ने फाइरिंग की और मेरे बड़े पापा के तो लड़के हैं राजमारी सिंग उन्हें उन्हें मुझे बहुत जोरों से पकड़ लिया मेरी जाकेट फाड़ दी और उन्हें का लड़का सेवं सिंग परिया वो भी मुझको पगड़ा था और दोनों बोल रहते चाचा से कि इसको जान से मार दो, चान से मार दो मैंने उनके हाँ में तटा देख लिया, वो अपने जान सा नहीं छोटा था, वो पटता था जो भी था तो वो निसाना मिला रहा था, मैंने चूट, चूटने की बहुत कूदिस की पर विज दो लोग ते, सिवामुपिंपधिन परियाद और राजमडी परियाद, चूटने की बहुत कूदिस की, लेकन मैं चूट नहीं भाएँ ने, ने, ये पूरी गटना कहा की है? ये मंगर महों, मंगर महों, पेपरा बटोनी, वजय क्या थी मानने थी? ये मेरे जो चाचा है, मेरा फैसकर के मकान है, तो वो पचासों साल पहले बट गया है, अब वो जबा जस्ती कर रहे हैं कि मेरे को आधा देओ, आधा देओ, तो हम लोगों नो उन्चे बोला, चाचा ऐसा मत करो, थोड़ा बहुत ले लो, एक दो सुद ले लो, लेकिन हम पूरा चाहिए, आधा चाहिए, आधा चाहिए, तो मैंने बोला, जब किसने सालों से, पचाफों साल से ऐसा, चलने लो, वो नहीं महाने, बरोगाली उन्चे लोगे लगे, एक बार इसके पहले और वहास्ता कर चुके हैं, मेरी माता को, उन्होंने बहुत मारा है, फिर मैं मेरे को राजमरी सिंग ने और उनका लड़का सिवंग सिंग परिहार और मेरे चाचा अगागवें सिंग उनों मेरे उपर गोली चलाई मैंने प्रिट्यक्च अपनी आखोर देगा उनके हाथ में चोटा सा कट्टे या जू भी था वो चलाई उनने जबलपुर से वीरोचीफ बाजित खान की रिपोर्ट